Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. इस वीडियो में हम polarized microscopy के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो कि light Microscopy का ही एक टाइप है। हम light Microscopy के चार टाइप के बारे में आई थिंक पहले डिस्कस कर चुके हैं और ये इसका फिफ्थ टाइप होगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram चैनल का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और जिसका नाम है Science Workshop. अगर आप चाहें तो आप मुझे Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं। सो, इसका लिंक जो है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड ये light Microscopy का कंप्लीट रिवीजन क्लास होने वाला है और इसके अंदर हम जो bright field microscopy, dark field microscopy, phase contrast microscopy, confocal microscopy, ये चारों तो हम पहले वीडियोस में कवर कर ही चुके हैं और इस वीडियो में हम polarized microscopy के बारे में पढ़ लेंगे और एक नेक्स्ट वीडियो में मैं इंटरफेरेंस माइक्रोस्कोपी के बारे में बता दूंगी आपको। और उसके बाद में जो है light Microscopy का एक इन सब सारे के सारे माइक्रोस्कोपी का एक ही वीडियो में जो है वो आपका रिवीजन हो जाएगा और सारे के सारे light Microscopy के टाइप आपको एक ही वीडियो में मिल जाएंगे। हो सकता है इस क्लास को हम लाइव कर दें, लाइव क्लास ले लें, या फिर ये जो है वीडियो बना के मैं आपको अपलोड कर दूंगी, तो आप वहाँ से भी देख लेना। और अगर आपको क्या लगे कि वीडियो में करना चाहिए या फिर लाइव करना चाहिए क्लास को, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपनी राय दे सकते हैं। खैर वो तो मिल मिल ही जाएगा इसका, तो इस वीडियो में हम polarized microscopy के बारे में पढ़ लेते हैं। सो polarized microscopy, इस इस जो टेक्निक का जो उपयोग है या फिर हम इस टेक्निक का जो यूज़ है वो हम क्यों करते हैं, ताकि हमें एक थ्री डी स्ट्रक्चर मिल सके हमारे स्पेसिमेन की या फिर हम जिस ऑब्जेक्ट को देखना चाहते हैं उसकी, और उसके कंपोजिशन को इवेलुएट कर सकें हम। तो इसके लिए हम इस टेक्निक का यूज़ करते हैं, इस माइक्रोस्कोपी का यूज़ करते हैं, ताकि हमारी जो इमेज है वो एक उसका जो कंट्रास्ट है उसको एनहेंस करके हम देख पाएँ। ठीक है, एक अच्छी कंट्रास्ट वाली और थ्री डी इमेज देखने के लिए जो है वो हम लाइट सॉरी polarized microscopy का यूज़ करते हैं, जो कि light Microscopy का ही एक टाइप है। इसी वजह से हम इसमें ऑब्जेक्ट को विजुअलाइज करने के लिए किसका यूज़ करते हैं, लाइट का यूज़ करते हैं। ठीक है, इसमें क्या principal है इसका कि किस principal पे ये काम करती है वो देखते हैं। देखो हम लाइट की बात करें, लाइट की जो बीम्स होती हैं वो अलग-अलग डायरेक्शन में वाइब्रेट होती है। ठीक है, लाइक कोई भी लाइट की बीम है वो सारे डायरेक्शन में, डिफरेंट डायरेक्शन में क्या करेगी, वाइब्रेट करती है। ओके, लेकिन इसके अंदर हम क्या करते हैं, एक पॉलराइजर का यूज़ करते हैं जो कि अलाउ करता है कि सिर्फ एक ही डायरेक्शन में इन लाइट की वाइब्रेशन को क्या करेगा, अलाउ करेगा।
देखो आप यहाँ देख सकते हैं कि कोई भी अगर लाइट बीम है, ओके, तो वो डिफरेंट डायरेक्शन में क्या करेगी, वो डिफरेंट डायरेक्शन में वाइब्रेट करेगी, मूव करेगी, ऐसे करके। ये डिफरेंट डायरेक्शन में आप देख रहे हो। लेकिन अगर हमने पॉलराइजर लगा दिया तो वो सिर्फ जो पॉलराइजर है वो सिर्फ एक ही डायरेक्शन में इस लाइट को वाइब्रेट होने देगा, ठीक है। हमें एक प्लेन लाइन में या फिर एक ही डायरेक्शन में इस लाइट का वाइब्रेशन या फिर मूवमेंट मिलेगा, ओके। तो इस वजह से हम इसका यूज़ करते हैं पॉलराइजर का इस माइक्रोस्कोपी में। तो यहाँ पे क्या था कि जो लाइट बीम्स हैं वो डिफरेंट डायरेक्शन में वाइब्रेट करती है, यानी सारी की सारी डायरेक्शन में वाइब्रेट करती है। लेकिन इस polarized microscopy में जो है एक पॉलराइजर लगा हुआ होता है जो कि सिर्फ एक डायरेक्शन में इनके लाइट के वाइब्रेशन को अलाउ करता है। सो यहाँ पे एक तो इसका होता है पॉलराइजर जो इस माइक्रोस्कोपी में लगा हुआ होता है, जो कि क्या करता है, वन डायरेक्शन में लाइट वाइब्रेशन को मूव होने देगा। और इसके अलावा एक और चीज़ लगी होती है जिसको हम यहाँ बोलते हैं एनालाइजर, ठीक है। एक एनालाइजर इस माइक्रोस्कोप में लगा हुआ होता है और एनालाइजर क्या करता है, जो लाइट ये पोलराइज्ड जो लाइट है यहाँ पे एक ही डायरेक्शन में जो गई है उसको डिटेक्ट करने में क्या करेगा, हमारी हेल्प करेगा, डिटेक्ट करके देखने में हमारी हेल्प करेगा। यहाँ पे स्पेलिंग में थोड़ा सा मिस्टेक है, डिटेक्टेबल है यहाँ पे, ठीक है। सो एनालाइजर जो है वो लाइट को डिटेक्ट करने में हमारी हेल्प करता है और पॉलराइजर जो है वो लाइट जो कि डिफरेंट डायरेक्शन में वाइब्रेट होती है उसको सिर्फ एक डायरेक्शन में वाइब्रेट होने देगा। तो ये एक मेन पॉइंट है इसके अंदर polarized microscopy के अंदर। सो जो पोलराइजर है और जो एनालाइजर है वो इस तरह से अलाइंड रहते हैं, यानी एक दूसरे के पैरेलल अलाइंड रहते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे पॉलराइजर है तो यहाँ बीच में हमारा स्पेसिमेन आएगा और आगे जो है वो एनालाइजर इस तरह से लगा हुआ होगा, यानी एक दूसरे के ये पैरेलल है। सो ये हमने देख लिया कि लाइट जो है वो डिफरेंट डायरेक्शन में मूव करती है या फिर वाइब्रेट करती है और पोलराइजर जो है वो इसको अलाउ करता है कि ये सिर्फ एक डायरेक्शन में मूव करे या वाइब्रेट करे, ओके। अगर पोलराइजर और एनालाइजर को हम प्रीपेंडिकुलर में या फिर क्रॉस्ड में आ, सेट कर दे तो क्या होगा कि जो लाइट है वो पेंट्रेट नहीं कर पाएगी और जो रिजल्ट है वो हमें डार्कनेस दिखेगी, यानी हमें कुछ भी रिजल्ट देखने को ही नहीं मिलेगा, इमेज देखने को ही नहीं मिलेगी ठीक से, वहाँ पे पूरा का पूरा डार्कनेस होगा अगर इनका जो सेटअप जो है वो प्रीपेंडिकुलर में रख दिया गया, यानी ये पैरेलल नहीं हुए एक दूसरे के पॉलराइजर और एनालाइजर, तो हमें रिजल्ट जो है वो डार्कनेस ही देखने को मिलेगा, हमें इमेज जो है वो ठीक से देखने को वहाँ पे नहीं मिलेगी ऑब्जेक्ट की।
सो, यहाँ पे सेम देख सकते हो कि यहाँ जो है हम लाइट सोर्स से क्या करते हैं, लाइट सोर्स से जो है वो अनपोलराइज्ड लाइट ही यहाँ पे क्या होती है, प्रोड्यूस होती है। लेकिन यहाँ पे पोलराइजर से जब ये गुजरेगी तो ये क्या होगा, लाइट वेव जो है वो पोलराइज्ड हो जाएँगी, ठीक है। कुछ इस तरह का पोलराइज्ड माइक्रोस्कोप हमें दिख, दिखता है, ये आप देख सकते हो यहाँ पे इस तरह का कुछ पोलराइज्ड माइक्रोस्कोप हमें देखने को मिलेगा। इसका क्या principal है वो हम देख चुके हैं कि ये किस principal पे काम करता है और इसका मैकेनिज्म क्या है, वर्किंग मैकेनिज्म, वो भी हम देख लेते हैं अभी। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो ये तो पोलराइज़र लगा हुआ है, यहाँ पे जो है ये पोलराइज़र लगा हुआ है और यहाँ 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 पे एनालाइज़र लगा हुआ है। तो ये दोनों एक दूसरे के क्या है, पैरेलल है और बीच में हमारा क्या होगा, बीच में हमारा होगा स्पेसिमेन। लेकिन स्पेसिमेन की भी एक खासियत है यहाँ पे कि किस तरह का स्पेसिमेन देखने के लिए हम इस polarized microscopy का यूज़ करते हैं। हमारा जो स्पेसिमेन होगा गाइस वो क्या होगा, बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन होगा। अब बायरफ्रिजेंट का मतलब भी हम समझते हैं, कोई ऐसा ऑब्जेक्ट या फिर कोई ऐसा सब्सटेंस जो कि क्या होता है, मान लो उसकी फिजिकल जो प्रॉपर्टीज होती हैं, ठीक है, वो डिफरेंट डिफरेंट हो। मान लो एक ही सब्सटेंस है, कोई भी क्रिस्टल का एग्जांपल ले सकते हैं, मान लो ये कोई क्रिस्टल है, ओके, तो यहाँ पे अगर हम इसका मान लो डेंसिटी ही देख लें तो यहाँ पे तो अलग डेंसिटी मिलेगा, यहाँ कुछ अलग मिलेगा। एक ही सब्सटेंस में उसकी अलग-अलग जगह पे प्रॉपर्टी हमें थोड़ी अलग-अलग देखने को मिलेगी। उसी को हम क्या बोलते हैं, बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन या फिर बायरफ्रिजेंट सब्सटेंस बोलते हैं, ठीक है। तो ऐसे सब्सटेंस जो है उनको विजुअलाइज करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, polarized microscopy का यूज़ करते हैं। और ये जो बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन या फिर ऑब्जेक्ट होते हैं या सब्सटेंस होते हैं, ये लाइट को क्या करते हैं, बायरफ्रिजेंट सब्सटेंस की हम यहाँ बात करते हैं, ठीक है। तो ये बायरफ्रिजेंट सब्सटेंस जो है वो किसी भी लाइट को आगे दो, दो में, दो रेज में जो है वो स्प्लिट कर देंगे। अगर हम एक वाइट लाइट देते हैं और ये इसके ऊपर बायरफ्रिजेंट पे पड़ती है, ठीक है, तो ये आगे जाके दो रेज में इसको स्प्लिट कर देगा। और ये स्प्लिट ना हो इसीलिए हम यहाँ बीच में जो है वो पॉलराइजर का यूज़ कर रहे हैं। अगर पॉलराइजर नहीं होगा तो इसकी इमेज जो है वो हमें क्लियर देखने को नहीं मिलेगी, ओके।
सो फर्स्टली क्या होता है, हमारे पास में एक लाइट सोर्स होता है, क्योंकि ये एक light Microscopy का ही टाइप है, इस वजह से लाइट सोर्स से क्या होगा, लाइट प्रोड्यूस होगी। देन यहाँ पे जो है एक बीच में जो पॉलराइजर लगा हुआ होता है, जैसे ये वाला हमारे पास लाइट सोर्स है, ये पॉलराइजर लगा हुआ है और यहाँ से जब ये लाइट गुजरेगी तो ये प्लेन पोलराइज्ड लाइट होगी, है ना, क्योंकि ये डिफरेंट डायरेक्शन वाले को अलाउ नहीं करती, सिर्फ एक डायरेक्शन में लाइट को क्या करती है, अलाउ करती है। तो ये जो लाइट जा रही है वो प्लेन पोलराइज्ड लाइट है, ये हमारे बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन के ऊपर पड़ेगी। यहाँ से जब ये गुजरेगी तो एक तो होती है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेज और दूसरी होती है ऑर्डिनरी रेज, ठीक है, ये दो में स्प्लिट हो जाएगी ऐसे। तो एक तो है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेज बोलते हैं और दूसरी रे वो जो होती है जो स्प्लिट होने के बाद में उसको हम बोलते हैं ऑर्डिनरी रेज। अब यहाँ पे एक एनालाइजर लगा हुआ होता है, ये एनालाइजर जो है इसको क्या कर देगा, कंबाइन कर देगा, ठीक है, इसको आगे जाके क्या कर देगा, कंबाइन कर देगा और जो लाइट गई है उसको डिटेक्ट करने में ये हमारी हेल्प करेगा। और जो recombined light rays after interference, so analyser से गुजरने के बाद में ये रिकम्बाइन कर दे रहा है लाइट रेज को, और यहाँ पे बाद में हमें ऑक्यूलर लेंस पे या फिर आई पीस लेंस पे हमें इमेज हमें देखने को मिल जाएगी। तो ये इसका पूरा प्रोसेस होता है। आई होप समझ में आ गया होगा। एक बार हम वापस से रिवाइज करते हैं ताकि कुछ भी डाउट बचा हो तो वो आपको क्लियर हो जाए। देखो ये है हमारे पास में एक लाइट सोर्स, क्योंकि हम light Microscopy की बात कर रहे हैं, क्योंकि polarized microscopy जो है वो एक light Microscopy का टाइप है। तो हमारे पास में एक लाइट सोर्स होता है जिससे क्या होती है, लाइट प्रोड्यूस होती है। अब ये प्रोड्यूस हुई लाइट है ना, ये अनपोलराइज्ड लाइट है और ये अनपोलराइज्ड लाइट पोलराइजर के ऊपर क्या होगी, ये पोलराइजर के ऊपर से गुजरेगी और जब ये पोलराइजर से गुजरेगी तो ये अनपोलराइज्ड लाइट को प्लेन पोलराइज्ड लाइट में कन्वर्ट कर देगी। कन्वर्ट करने का मतलब सिर्फ ये पोलराइजर वन डायरेक्शन वाली लाइट को ही आगे जाने देगा, बाकी को ये रिमूव कर देगा। अब ये पोलराइज्ड लाइट है वो हमारे स्पेसिमेन जो कि बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन है उसके ऊपर पड़ती है, ठीक है। अब इस स्पेसिमेन से आगे जब जाएगी तो इसको ये दो में स्प्लिट कर देगा, ठीक है, दो रेज में स्प्लिट कर देता है, जिसमें से एक को हम बोल रहे हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे, दूसरी को हम बोल रहे हैं ऑर्डिनरी रे।
इसके आगे एक एनालाइजर लगा हुआ होता है, ये आप देख रहे हो, ये एक एनालाइजर है। अब ये एनालाइजर इन दो रेज को क्या कर देगा, कंबाइन कर देगा और कंबाइन करने के बाद में यहाँ से जो रे निकलेगी वो रिकम्बाइंड लाइट रे होगी आफ्टर इंटरफेरेंस, और ये पड़ेगी ऑक्यूलर लेंस पे और यहाँ ऑक्यूलर लेंस पे हमें जो है वो इमेज दिख जाएगी, जो कि एक थ्री डी इमेज होगी और काफ़ी क्लियर इमेज जो है वो हमें यहाँ पे बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन की दिख जाती है, ठीक है। सो आई होप अब तो समझ में आ ही गया होगा क्या इसका वर्किंग मैकेनिज्म है और ये कैसे काम करता है। इसमें मेन दो, दो ही पॉइंट होते हैं कि ये पॉलराइजर और एनालाइजर लगा हुआ होता है, जो कि पॉलराइजर फर्स्ट जो है वो क्या करेगा, लाइट को पॉलराइज कर देगा, यानी वन डायरेक्शन में ही आगे वाइब्रेट होने देगा और बाकी को रिमूव कर देगा, बाकी डायरेक्शन में जो लाइट जा रही है उसको रिमूव कर देगा। और जो एनालाइजर जो है वो हमें डिटेक्ट करने में एक तो हेल्प करे, करेगा और दूसरा कि ये जो स्प्लिट हुई लाइट है इसको कंबाइन, रिकम्बाइन कर देगा। ये, ये वाला इसका काम होता है, ठीक है। ये पूरा का पूरा इसी के बेस पे चलता है पूरा लाइट, अ, polarized microscopy का principle and working mechanism. So यहाँ पे आप देख सकते हो polarized microscopy वर्किंग मैकेनिज्म, जो कि हम पहले समझ ही चुके हैं, लेकिन यहाँ आप नोट्स बना सकते हो और इसका पीडीएफ तो मिल ही जाएगा आपको Telegram चैनल पे। सो, हमारे पास में एक लाइट सोर्स होता है जिससे क्या होगी, लाइट प्रोड्यूस होगी, एक वाइट लाइट प्रोड्यूस होती है जो कि अनपोलराइज्ड होती है, ठीक है। देन जो पॉलराइजर है वो कहाँ पे लगा हुआ होता है, लाइट सोर्स और सैंपल स्टेज के बीच में लगा हुआ होता है। यहाँ पे हमने देखा ही, देखो पिछले स्लाइड में हमने देखा था, जो पॉलराइजर है ये पॉलराइजर है ये, और ये हमारा लाइट सोर्स है और ये हमारा स्पेसिमेन है, इन दोनों के बीच में लगा हुआ है स्पेसिमेन और लाइट सोर्स के बीच में। तो यही हम यहाँ पढ़ रहे हैं कि जो पॉलराइजर है वो लाइट सोर्स और सैंपल स्टेज के बीच में लगा हुआ होता है। सो जो polarize the light before it passes the specimen, specimen तक लाइट पहुंचे उससे पहले उस लाइट को क्या कर दे रहा है, पोलराइज कर दे रहा है। After this penetrating the specimen it must pass through the analyzer before it reaches to eyepiece. Eyepiece से, अ, लेंस तक पहुंचने से पहले जो स्पेसिमेन से लाइट गई है वो एनालाइजर को क्रॉस करके ही जाएगी, ठीक है। और हमें एक वर्चुअल इमेज दिखेगी और जिसको हम डिटेल में देख सकते हैं उस इमेज पे, हमारे स्पेसिमेन की डिटेल्स को हम वहाँ पे उस इमेज में देख सकते हैं आई पीस लेंस पे, ठीक है। तो ये इसका पूरा थ्योरी था।
Then बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन के बारे में यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है जो कि हम पहले समझ चुके हैं वैसे तो कि बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन होता क्या है। देखो बायरफ्रिजेंट और doubly reflecting refracting sample, double refracting sample जैसे कि, कि ये दो स्प्लिट कर दे रहा है दो रेज में। यहाँ से तो एक ही रेज आ रही थी, लेकिन आगे जब ये जाएगी तो दो रेज में इसको क्या कर देगा, स्प्लिट कर देगा, जिसको एक को हम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे बोल रहे थे और दूसरे को हम ऑर्डिनरी रे बोल रहे हैं, ठीक है। तो बायरफ्रिजेंट जो है वो डबली रिफ्रैक्टिंग सैंपल होता है, हैज़ ए यूनिक प्रॉपर्टी, जो कि एक यूनिक यूनिक प्रॉपर्टी को रखता है, और that it can produce two individual wave components while one wave passes through it. Those two components are termed as ordinary and extraordinary waves. यही हमने अभी समझा कि एक जो वेव गुजरती है इससे होके उसको दो में स्प्लिट कर देगा। Uh, an illustration of a typical construction of Nicol polarizing uh, prism. ये एक स्पेशल टाइप का प्रिज्म होता है जिसको हम निकोल पोलराइजिंग प्रिज्म बोलते हैं। और इसके अंदर हम क्या देखते हैं कि हमने एक नॉन पोलराइज्ड वाइट लाइट ली जो कि आगे क्या हो गई, स्प्लिट हो गई दो रेज में, ठीक है। जब इसने प्रिज्म को पास करा तब आगे क्या हुआ कि वाइट लाइट जो थी वो दो रे में स्प्लिट हो गई। The one travel out of the prism is called ordinary ray and other one is called extraordinary ray. So if we have a birefringent specimen located between the polarizer and analyzer, the initial light will be separated into two waves when it passes through the specimen. जब ये पूरा का पूरा हम वैसे समझ चुके हैं, देखो कि हम यहाँ पे हमारा रिवाइज हो रहा है कि हमने पीछे बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन के बारे में क्या देखा था। जो बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन होता है वो यहाँ पे ये बता रहा है कि ये डबल रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्शन बोल होता है यहाँ पे। लाइक मान लो कोई भी कोई भी रे आ रही है और वो कहाँ से आएगी, वो वैक्यूम से आएगी, किसके अंदर, वैक्यूम से वो आती है मीडियम में। तो जब वो मीडियम में आती है तो वो थोड़ा रिफ्लेक्ट हो जाती है अपनी साइड से। तो ऐसे कोई रे आ रही है तो ये अपनी जगह से रिफ्लेक्ट हो जाएगी इस तरह से। लेकिन बायरफ्रिजेंट जो सब्सटेंस होते हैं उसमें रिफ्लेक्ट जो होती है वो डबल में स्प्लिट हो जाती है वो रे, ठीक है। तो इस तरह से कुछ हमें देखने को मिलता है।
और यहाँ पे हमने देखा कि एक निकोल पोलराइजिंग प्रिज्म होता है और उसमें से हम यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट देखा गया कि नॉन पोलराइज्ड लाइट जो थी हमारे पास में, यानी वाइट लाइट जो थी वो उसके अंदर से पास कराई गई और वो आगे जाके दो रे में स्प्लिट हो गई। उसमें से एक को तो हम बोल रहे हैं ऑर्डिनरी रे और दूसरे को हम बोल रहे हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे, ठीक है। और इस वजह से हम देखते हैं कि जो बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन होते हैं जो कि पोलराइजर और एनालाइजर के बीच में लोकेटेड होते हैं, सो इनिशियली जो लाइट है वो सेपरेट हो जाती है टू वेव्स में और जब वो स्पेसिमेन को पास करती है। After exciting the specimen the light components become out of phase but are recombined with constructive sorry constructive and destructive interference when they pass through the analyzer. तो बाद में जब एनालाइजर से ये गुजरेगी रे तो क्या होता है, हमें एक कंबाइंड रे मिलती है, एक कंबाइंड रे मिलती है इन दोनों के कंबाइन होने से। एक कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हमने लास्ट वीडियो में देखा था, ठीक है, जब हम शायद फेज फेज कंट्रास्ट microscopy के बारे में पढ़ रहे थे कि एक तो होता है दो रेज आती है इस तरह से, जब एक ही डायरेक्शन में होगा तो कंस्ट्रक्टिव हो जाएगी, डिफरेंट डायरेक्शन में होगा तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो जाएगी आगे जाके। तो इस तरह से कुछ हमने देखा था। Now the combined wave will have polarized light wave. जो कंबाइंड वेव होती है वो क्या हो जाती है, पोलराइज्ड वेव लाइट वेव होती है, ठीक है, जिसको क्या करता है एनालाइजर जो है वो डिटेक्ट कर लेता है और इमेज प्लेन पे हमें क्या मिलेगी, इमेज देखने को मिल जाएगी। सो, कुछ अनआइसोट्रॉपिक सब्सटेंसेज होते हैं जो कि क्या होते हैं, बायरफ्रिजेंट होते हैं। ये जो अनआइसोट्रॉपिक सब्सटेंसेज जो है वो डिफिकल्ट फिजिकल प्रॉपर्टीज रखते हैं, जो कि डिफरेंट, जिनकी डिफरेंट वैल्यूज़ होती हैं जब हम उनको डिफरेंट डायरेक्शन में मेज़र करते हैं। जैसे मैंने क्रिस्टल का एग्जांपल लेके बताया कि हम यहाँ पे इसका डेंसिटी देख रहे हैं तो हमें कुछ अलग डेंसिटी मिलेगा, हम यहाँ से इसको मेज़र कर रहे हैं डेंसिटी को तो कुछ और डेंसिटी हमें देखने को मिलेगा, यहाँ से देखेंगे तो कुछ और डेंसिटी का हमें मेज़र देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से कुछ ऐसे सब्सटेंसेज होते हैं जो अगर हम डिफरेंट डिफरेंट जगह से अगर हम उसको मेज़र करेंगे तो उसका वैल्यू भी हमें डिफरेंट ही मिलेगा। सो बायरफ्रिजेंट सब्सटेंस जो कि नॉन पोलराइज्ड, अगर वाइट लाइट इसके ऊपर डाल रहे हैं हम तो ये क्या हो रही है कि आगे जब ये स्पेसिमेन से गुजरेगी, इस सब्सटेंस से गुजरेगी, तो ये एक तो हो जाएगी ऑर्डिनरी रे में स्प्लिट और दूसरी रे जो जिसको हम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे बोलते हैं, दो में स्प्लिट हो जाती है। तो इस वजह से हम क्या करते हैं, यहाँ पे एनालाइजर को लगा देते हैं और एनालाइजर जो है इसको कम रिकम्बाइन कर देता है, ठीक है।
इसके बाद में कुछ इसके applications देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ polarized microscopy का यूज़ किया जाता है। जो polarized microscopy होती है वो सूटेड होती है एक तो क्रिस्टल्स की स्टडी करने के लिए, या फिर अगर हमें पिगमेंट्स की स्टडी करनी है, या फिर हमें लिपिड्स की स्टडी करनी है, या फिर हमें ग्लासेस की स्टडी करनी है, तो इन सा, इन सारी चीज़ों की क्रिस्टल्स, पिगमेंट्स, लिपिड्स, ग्लासेस, इन सब की अगर हमें स्टडी करनी है, या फिर इसके अलावा जो भी बायरफ्रिंजेंस रखते हैं, यानी कि जो भी बायरफ्रिंजेंट सब्सटेंस होते हैं, जितने भी हमारे पास में बायर सब फ्रीजेंट सब्सटेंस हैं, अगर इन सब्सटेंसेस की हमें स्टडी करनी है तो हम polarized microscopy का यूज़ करेंगे, ठीक है। और सबको समझ में आ गया होगा कि बायरफ्रिंजेंट सब्सटेंस कौन से होते हैं, जो कि अगर हम एक वाइट लाइट को इसके ऊपर डालेंगे तो उस रे को ये आगे दो रे के अंदर स्प्लिट कर देगा। और दूसरा जो अनआइसोट्रॉपिक हमने सब्सटेंस पढ़ा, तो जिनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं उनका हम मेज़र करते हैं, तो अगर डिफरेंट डिफरेंट जगह से उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी अलग-अलग दिखेगी हमें, ठीक है। तो वो होते हैं अनआइसोट्रॉपिक, जो कि बायरफ्रिंजेंट सब्सटेंस होते हैं। सो आई होप सब समझ में आ गया होगा। अगर रिवाइज करना है तो हम एक बार वापस रिवाइज कर सकते हैं। सो, हम पढ़ रहे थे polarized microscopy के बारे में, जो कि एक light Microscopy का टाइप है। इसको हम थ्री डी इमेज और इमेज का जो कॉन्ट्रास्ट है उसको एनहेंस करने के लिए यूज़ करते हैं। और इसके अंदर जो लाइट बीम होती है जो कि डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में वाइब्रेट करती है, उसको एक ही डायरेक्शन में वाइब्रेशन के लिए हम पॉलराइज़र का यूज़ करते हैं, ठीक है। और इसके अलावा एक एनालाइज़र का यूज़ करते हैं इसके अंदर, जो कि लाइट को डिटेक्ट करने में हमारी हेल्प करेगा। और पॉलराइज़र और एनालाइज़र जो होते हैं वो पैरेलल लगे हुए होते हैं एक दूसरे के। अगर ये पैरेलल नहीं है तो ये काम नहीं करेगा, क्योंकि जो रिजल्ट आएगा वो क्या होगा, हमें डार्कनेस दिखेगी सिर्फ। ये डिफरेंट डायरेक्शन में लाइट मूव कर रही है और यहाँ देख रहे हो पोलराइज़र लगाने के बाद में ये सिर्फ वन डायरेक्शन में लाइट को आगे बढ़ने देगा। ये सेम हमने देखा था कि अगर ये एक दूसरे को क्रॉस करते हैं तो हमें रिजल्ट जो है वो डार्कनेस दिखेगी। इसके अलावा जो पॉलराइज़र है वो जो पॉलराइज़र है ये ये हमारे लाइट सोर्स और स्पेसिमेन के बीच में लगा हुआ होता है और स्पेसिमेन जो है वो बायरफ्रिंजेंट स्पेसिमेन होना चाहिए। बायरफ्रिंजेंट का हम मतलब समझ चुके हैं कि बायरफ्रिंजेंट जो स्पेसिमेन है वो ऐसा स्पेसिमेन होता है या फिर ऐसा सब्सटेंस होता है जो कि नॉन पोलराइज्ड वाइट लाइट को आगे दो में स्प्लिट कर देता है और जिनकी फिजिकल प्रॉपर्टी जो है वो अलग अलग जगह पे मापने पे अलग अलग होती है। बायरफ्रिजेंट स्पेसिमेन सेम हम पढ़ चुके हैं। Applications इसके हमने देख लिए हैं। सो I hope अब तो सबको समझ में आ गया होगा। सो, ये जो स्टार्टिंग में मैंने बताया था light Microscopy का कंप्लीट रिवीजन क्लास होने वाला है, आप अटेंड कर सकते हैं अगर ये लाइव हुआ तो। अगर वीडियो अपलोड करा मैंने तो आप वीडियो देख लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और आप कमेंट बॉक्स में बता देना कि इसका मैं वीडियो अपलोड करूँ या फिर आपको लाइव लेना है, ठीक है। सो, इसके अंदर bright field, dark field, phase contrast, confocal, polarized, interference, इन सब का क्या होगा एक ही क्लास में हम रिवाइज कर लेंगे। वैसे तो इन सारे जो ये यहाँ तक इन सब का आपको वीडियो अब तक मिल जाएगा, या यानी ये वाला वीडियो हमारा पोलराइज्ड का भी हो गया, इससे पहले वाले वीडियोस मैं अपलोड कर चुकी हूँ। इंटरफेरेंस का नेक्स्ट वीडियो में हम कवर कर लेंगे। सो उसके बाद में ये क्लास करेंगे, ठीक है। सो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना गाइज, अगर शेयर करने का मन करे अपने दोस्तों के साथ में उनको भी कोई हेल्प मिल जाएगी अगर वो भी इसी से रिलेटेड पढ़ाई कर रहे हैं तो। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि नेक्स्ट वीडियो को अपडेट जो है वो आपको मिल जाए जब भी नेक्स्ट वीडियो आए। Thank you so much guys.